Hello guys, क्या आपने IPU Counseling में participate किया हुआ? Round 1 की choice feeling क्यू ही है? Allotment का wait कर रहे हो. Allotment से पहले major changes क्या-क्या होने वाले हैं Round 2 Counseling के अंदर उसके उपर बात करेंगे Allotment के बाद आपको क्या-क्या पूरा procedure फॉलो करना है उसके उपर detail में बात करेंगे इस वीडियो के end तक देख लेना बिल्कुल detail में सारा process में explain करूँगा detail-wise, 1-1 point-wise Process किस तरह से आपको follow करना है? सबसे पहले IPU Counseling में अगर आपने participate किया है तो second round के अंदर क्या changes होंगे? सबसे पहले जो आपका आएगा major changes के आगे आएगा सबसे पहले आपका seat allotment का result आएगा तो result जो है वो 27 को declare हो जाएगा जैसे ही कोई seat आपको मिलती है उसके अंदर जो भी आपने choice filling की होगी उसके अंदर से अगर कोई भी seat allot होती है तो आपको seat confirmation fee pay करनी पड़ेगी जोकी है 60,000 rupees तो यह seat confirmation fee pay करना important है अगर आपको कोई seat मिलती है otherwise आप IP counselling से बाहर कर दिये जाओगे तो आप IP counselling में eligible नहीं रहोगे further rounds के लिए आना round 2 में आप और क्या क्या कर सकते हो जैसे ही आप seat acceptance fee pay करोगे आपके पास 2 option होगे आप either freeze कर सकते हो या float कर सकते हो आप float option पर रखोगे it means कि आपको उपर वाले choices जो आपने भरे है counselling के अंदर जो भी उपर की choice filling भरी है उसके लिए आप दे रहे होगी ठीक है मुझे अप gradation चाहिए मैंने उपर और भी choice filling की हुई है मुझे जो seat मिल गई है मैं उसको accept कर रहा हो और उपर जा रहा हो ठीक है अब यहाँ पर round 2 में क्या-क्या बड़े option देखने को मिलते हैं उसके उपर बात कर लेते हैं सबसे पहला option आपकी पास मिलेगा कि आप choice filling में modification कर सकते हो कोई बच्चा है जिसने first round के अंदर कुछ choices गलत फिल कर दी है तो विल्कुल वो अपने choices को change कर सकता है round 2 के अंदर है choice interchange and modify दोनों ही allowed है नए choices आप add कर सकते हो पुराने choices आप delete कर सकते हो तो यह possible है round 2 की counselling में यहाँ पे fresh registration जो है आपका allow होने वाला है तो बहुत सारे बच्चे जिन की counselling छूट गई थी आइप्यू की या उन्होंने कुछ जो है वहाँ पे उस समय पे अक्टिवनेस नहीं दिखाई और आइप्यू में बस जो है registration fee 1500 का pay किया जो 1000 रुपी थी registration का counselling fee वो pay नहीं किया तो अब वो बच्चे भी allowed होंगे और वो registration fee counselling fee जो 1000 रुपी pay करके है second round के अंदर participate कर सकते हो ठीक है तो यह जो बड़े changes थे वो important है आपके लिए जो round 2 में आपके पास देखने वाले मिलने वाले है अब सबसे important यार यहाँ पे बच्चे बहुत सारी mistake करेंगे round 1 में जरूर कई नवा कई बच्चों ने choice filling में बहुत जादा mistake की होगी as a counsellor यार यह important काम है मेरा बताना की कैसे आप इसको re-correct कर सकते हो बहुत सारे counselling premiums आपने लिए होंगे आपका counsellor पैसे लेके यह चीज़े नहीं बता रहा होगा but मैं free of cost आपको बता रहा हूँ सबसे पहले अगर आपको कोई भी गलत seat मिल जाती है if you got wrong allotment by your choice filling still you can re-correct it अब still उसको ठीक कर सकते हो कैसे sir how can we do it देखे for example अगर किसी बच्चे ने यार अभी दो example लेके मैं समझा रहा हूँ किसी बच्चे गलत choice filling किया है उसने मैट के सारे branches रखे है ठीक है MSIT भरी हुई है गलती से एक ऐसा college भर दिया है जो उसको नहीं चाहिए बट उसने ऊपर भर दिया है by mistake भर दिया है लेकिन अब क्या करेगा वो panic state में आ जाएगा तो यहाँ पे आपको समझदारी दिखानी है आप स्टिल इसको re-correct कर सकते हो क्योंकि round 2 के अंदर choice modification वाला option allowed है लेकिन इसके लिए आपको seat acceptance fee है 60,000 रुपीस वह आपको pay करना पड़ेगा and then float वाले option पे क्लिक करना पड़ेगा उसके बाद आप round 2 के अंदर क्या कर सकते हो जो आपकी गलत allotment वाली seat है उसको सबसे नीचे कर सकते हो and दुवारा से float वाले option पे क्लिक करके आप उपर वाले option पे जा सकते हो तो इस तरह से आप choice filling modification कर सकते हो अगर कोई गलत allotment आपसे हो जाती है तो यह बहुत बड़ा important doubt है बहुत सारे बच्चे गलती करते है outsiders इनको पता नहीं होता है college के बारे में idea नहीं होता है तो वह exactly यह गलती हर साल करते ही है बहुत सारे बच्चे same mistake करते है है ना अब बात करते है don't take any lower colleges in IPO कोई भी lower colleges आपको IPO के अंदर नहीं ले लेने है क्योंकि आपको rank पर allotment नहीं आ रहा इसका मतलब यह नहीं कि आप greater noada में जो IPO colleges है वह भर दो यह haryana के अंदर है या sonipat के अंदर है मैं इन colleges का नाम नहीं ले रहा हूं guys but still आप इसको मत भरना कही सारे ऐसे colleges हैं जो अभी एक साल दो साल पहले ही आये है जिनका average package पहला batch ही नहीं निकला है तो आप average package कैसे calculate करोगे और बहुत सारे लोग है misguide करने के लिए YouTube पे बड़े बड़े channels मैंने देखे जहां पे उनको खुद को नहीं बता खुद वो किसी institute से पढ़े हुए है DTU से, NSUT से और वो IPU में वीडियो बना रहे है कि IPU का उनको कोई idea नहीं है वो IPU के lower colleges को भी दिखा रहे है कि यह भी आपको मिलेगा misguide कर रहे है तो इस तरह की चीजों से बचो lower colleges लेना आपके लिए इतना जादा harmful है क्योंकि यह colleges की सारी सीटे जो है वो खाली रहती है यह बस IPU में इसलिए participate करती है कि इनका traffic से इनकी सीटे भर जाए और बस बच्चा फस जाता है इन trap के अंदर तो don't go with the lower college अगर आपनी fill की है immediately आप expert से connect करो आप जानो कि आपके लिए college सही है की नहीं है क्योंकि आपको चार साल अपने देने हैं आपको इनको मिलने में problem आ रही है still you can connect with our expert तो मेरे नाम जै है 8 years मैं IPU के counselling देख रहा हूं बहुत सारे ऐसे channels आपको मिल जाएंगे जो हमारे exact content को copy कर लेता है और बना रहे हो तो इस पर videos on paid counselling भी कर रहो होता है but वो paid counselling में इस तरह का content नहीं दे पाएंगे जो मैं आपको free of cost provide कर दूँगा तो channel को make sure करो कि subscribe जरूर करके रखना आप मेरे से यार हमारी team से connect का सकते हो इस number पे call करके कि sir मेरे को allotment आई है वो गलत आ गई है या मैंने कोई lower colleges ले लिए है गलती से जो मेरे को नहीं चाहिए या मैंने गलती से choice feeling में भर दी थी बिरकोँ मिल गई है मुझे क्या करना चाहिए क्या better options होंगे तो build cool आपको better options यार अच्छे college में allotment की guarantee हम देंगे आपको करवा के देंगे आपको admission तो उसके लिए sure रहना है कोई भी गलत college नहीं लेना है यार जिन्दगी खराब होगी आपको फिर उसको पर decide करना है IPU का tag इतना ज़्यादा important नहीं है अगर IPU के colleges है तो वो दिल्ली में होने चाहिए और वो top colleges की list में होने ही चाहिए अगर यह number busy जाता है somewhat काफी जादा लोग अगर इस पर actively लगे रहते हैं कांस्लिंग प्रीमियम भी पर्चेस कर सकते हैं यह उसलिए नहीं कह रहा कि आपको प्रीमियम पर्चेस करना है इसलिए यह कह रहा है कि इन बच्चों से मैं directly connect करूंगा through phone call अपना 1 hour दूंगा 50-60 minute दूंगा एंड को समझाऊंगा पूरा process बताऊँगा कि यार आपको best क्या मिल सकता है कैसे proceed कर रहा है क्या आपकी choice filling रखनी है आपकी choice filling कैसे हम change कर सकते हैं कैसे optimize कर सकते हैं जिससे आप best ले सकते हो its the cost of pizza right 499 its the cost of pizza आप पीजा खरीदने में खच करते हो क्या career के लिए आप सोच रहो 4 साल जगहां जा पर जा रहे हो investment ROI आप लगाने वाले हो क्या वो colleges आपके future के लिए हैं भी तो इसको जरूर सोचना और अगर आप यह plan purchase कर सकते हो तो definitely purchase कर लेना हमारे portals के plans की details जो है WhatsApp portals के अंदर है जो की description आप सभी के लिए दिया हुआ है वहां से directly आप connect करो हमारी team WhatsApp पे available रहती है कोई भी website कोई भी telegram बगरा जाने की जरूरत नहीं है personalize अपना खुछ का WhatsApp API future है हमारा उरे team का यहां पे simply आप WhatsApp पे रहिए वहां पे लोग available होते हैं आपकी help करने के लिए वहां पे आप 499 purchase करिए और वहां से सीधा expert आपसे connect करेगा otherwise अगर आपका number आ जाये call लग जाते है एक्सबर ठालेते हैं उनसे बोलिए जैसर से बात करनी है आप बात करिए, discuss करिए और better college लीजिए लीजिए IP के अंदर जितने बच्चों की our help hope आएगी definitely करने बाला हूं Thank you so much guys for watching this video I hope so कि बहुत सारे doubts आपके clear होगे कोई भी doubt रह जाता है इसके regarding तो आपके comment section में जरूर पूछना प्राई करूंगा hardly कि आपके सारे doubts ली मैं cover कर दू Thank you so much इस channel को प्लीज सब्सक्राइब करके रखना जब तक आपका admission नहीं होता है एक बार admission हो जाया और unsubscribe कर देना कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये channel आपको सही college में admission दिलाके रहेगा मेरी guidance है और बहुत सारे बच्चे पढ़ रहा है तो आप भी पढ़ोगे ही Thank you so much